लोग सरकार से नाखुश है, नाखुश होने की वज़ा इस बार है कि तीन दिन से ना ही पकेडंगे में, ना ही रिहाडी कॉलनी में और ना ही अफगान महलने में पानी की सप्लाई आई है पानी की सप्लाई बंध होने के कारण दोगों का जीना मुश्किल हो गया है उनका ये कहना है कि लगातार 3-4 दिन तक या उससे भी जादा कहीं कहीं जगाओ उपर 6 दिन तक पानी नहीं आ रहा जिसकी वज़ा से ना ही पीने का पानी उनके पास है ना ही घर के अन्ने काम करने के लिए पानी की सप्लाई उनके पास है ना ही कॉर्परेटर के तरफ से कोई टैंकर लाया गया ताकि यह जो पानी की शॉटेज पुरे महले में है उसे फिल किया जा सके अज पांच शेदें नो ये नलकानी आगा था पांच शेदें अनु ये कार पानी ऑक बूद नहीं है तर इन्हीं मुश्क्लों इन पानी ऑचे जाए ओ त्वे डेग दूरों जाए कुसे हो पानी आंदी एक बाल्टी पानी दे कमाना चाहिए तर गलिंगा तूटी दिंगा है बूरे आलन इंपके लिए आलधिकांऱ् जिर रोतर। अभी पानी पर नभी एक नंचार्णव मेरी आपको नवी आपको गूरी सनी सीररव पनी धूर कि आई जहां आपनी आपके लेकर कम झाला नहीं का लिए आज और तो कि आपको पेंडों से थैड़ को इसे कन्सी इडालिया फेश्टी इनागै जुना कोई सफाई करने आदा ना कोई गलियाँ साफ करना ना पानी पर दी पानी इसकी है तो जहले बोट लाने अने पूरुट में होसे आदे थी पड़ि est कंदे परॉट पाओ अभी शिक्रों कई को शोड़ भोर्ट लो कुषी बोर्ट लाने है को इस तब गांटे आपने होता पूरा देन बंदार के काम पर लगे निकलो शामी आओ तो का रही है दिखो पानी देको बूंद भी है नी ते बड़ा जाद मुश्कल है तीन देनों यह पानी आए दे बड़ी दूर हो जाई है पर बजार हो जाई है पर उथू ल्याना पूंदा पानी ते तो बोट लेने हो पानी दिखो बड़ी जाद मुश्कल है पानी वाला वासा त्यान देओ खोड़ा यह ते नाम जल शक्ति विभाग रख देने से जो डिपार्टमेंट में कम्या कमजोरियां है वो तो हल नहीं होंगी क्या कारण है कि इतने दुनों से जो है पानी की सप्लाइब बंद है ले कोई तक भी जो है इन लोगों की गुहार नहीं सुनी है